तो चिल्ड्रन अपनी कॉपी में हेडिंग पुट कर लें, इंपॉर्टेंस ऑफ MANAGEMENT, कि MANAGEMENT का होना, MANAGEMENT का इवेंट पढ़ना या MANAGEMENT को जीवन में एज वेल एज BUSINESS में अप्लाई करने का इंपॉर्टेंस क्या है। वाई वी कैन से कि भाई ये छोड़ने लायक है ही नहीं, बिना MANAGEMENT के ना इंसान का जीवन चलता है ना BUSINESS चलता है। So the key word is guide basically. I repeat children, the key word is guide. So अगर हमारा MANAGEMENT करने का तरीका BUSINESS का बहुत अच्छा है बच्चों, we'll be able to easily achieve the goals that we have planned, चाहे प्रॉफिट का मैक्सिमाइजेशन हो अपने लिए, वेल्थ का मैक्सिमाइजेशन हो शेयर होल्डर के लिए। क्वेश्चन उठता है सर शेयर होल्डर का वेल्थ मैक्सिमाइजेशन एक कंपनी कैसे कर सकती है? भाई बड़ा सिंपल है, मेरी कंपनी है, आप मेरे शेयर होल्डर हैं, अगर मैं आप जैसे लोगों को ज्यादा डिविडेंड दूँगा तो you will have a higher degree of faith in your investment that you have done in my company. Yes और नो चिल्ड्रन? नहीं समझे बात को, समझ में आ गया? तो आपका विश्वास मेरे ऊपर बढ़ेगा कि भाई कंपनी हमारी बहुत अच्छी है, चलो इसी में पैसा लगाते हैं। तो आपका पैसा तो खैर लगा ही था। अब जब चार जगह ये न्यूज फ्लोट होगी कि मेरी कंपनी ने मार्केट में मेरे कॉम्पिटिटर्स से भी ज्यादा डिविडेंड आपको दिया है, तो other people would be eager to buy the shares. अब यहाँ पे शेयर की डिमांड मार्केट में ज्यादा होगी, people like you may not be willing to sell, तो आपके शेयर का भाव बढ़ जाएगा। तो जो शेयर आपने किसी जमाने में 1000 का लिया था, अगर डिविडेंड अनएक्सपेक्टेडली बहुत बढ़िया मिल गया तो हो सकता है 5 साल पहले शेयर 1000 का था, आज मार्केट में उसका भाई अब भाव 2500 हो चुका है, डबल से भी ज्यादा। तो क्या कोई दूसरा इन्वेस्टमेंट 5 साल में डबल से ज्यादा होगा? नो। सो हम अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पे ध्यान देंगे, सेल्स मैक्सिमाइजेशन पे ध्यान देंगे, और जब अच्छा प्रॉफिट डिविडेंड के फॉर्म में बटेगा तो लोगों की वेल्थ भी मैक्सिमाइज हो जाएगी। Got it clear? Useful in dynamic organization. Better management is required children when the organization keeps on changing. अगर ऑर्गेनाइजेशन एकदम सोई हुई है, एकदम मरी हुई ऑर्गेनाइजेशन है, कभी कोई तरक्की, कोई नया इन्वेंशन करना ही नहीं चाहती, क्या वहाँ MANAGEMENT की जरूरत पड़ेगी? एब्सोल्युटली नॉट। बट आजकल के BUSINESS की बात अगर हम करें बच्चों, तो क्या BUSINESS वैसा है जैसे 20 साल पहले था? बिल्कुल नहीं है। आप छोटा सा एग्जाम्पल रिलायंस का ले लीजिए। रिलायंस चाहता है कि हर गली मोहल्ले में उसकी एक बनिया की दुकान हो। आपको इलेक्ट्रॉनिक्स खरीदना हो तो रिलायंस में जाएँ, आपको परचून का सामान खरीदना हो जनरल मर्चेंट तो रिलायंस में जाएँ। तो इसकी देखा देखी what other businessman have started doing. पहले जो सामान लोग एमआरपी पे बेचा करते थे, नॉर्मल मोहल्ले के बिजनेसमैन जिनको पता था हमारा कोई कंपटीशन है ही नहीं, जब रिलायंस स्मार्ट पॉइंट आ गया तो they have started offering discount, तो लोकल बिजनेसमैन ने भी डिस्काउंट देना स्टार्ट कर दिया। अपोलो वाले कह रहे हैं हमारे ऐप के थ्रू मेडिसिन ऑर्डर कर दीजिए, लोकेशन शेयर कर दीजिए, दवाई 10% डिस्काउंट पे आपके घर आ जाएगी। तो वो जो मुन्ना मेडिसिन स्टोर है उसने भी यही सर्विसेज चालू कर दी है। सो डायनामिक्स आ गया मार्केट में चल रहा है। Is that understood well?
Is that understood well? तो पहले एमसीक्यूज वगैरह नहीं आते थे, short answer long answer exam में आते थे, अब एमसीक्यू आने लग गए। तो मेरे को भी थोड़ा सा एफर्ट करना पड़ेगा ताकि आपकी ट्रेनिंग एमसीक्यू पे हो पाए। तो थोड़ा सा डायनेमिक यहाँ पे भी आ गया। तो मैंने फिर चैटबॉट्स इस्तेमाल करने स्टार्ट किए, गूगल फॉर्म इस्तेमाल करना स्टार्ट किया, ताकि वो अप्रोच ट्रेनिंग की आप तक पहुँच पाए। तो I need to do some kind of what children, management. Is that clear? How does it increase efficiency? अगर एक एमसीक्यू बनाना हो, कितना भी जीनियस टीचर होगा चिल्ड्रन, कितना भी जीनियस, कम से कम 20 से 25 सेकंड तो टाइपिंग पे लगेगा। सुपर जीनियस भी होगा, एक से डेढ़ मिनट सोचने पे लगेगा, दो मिनट से कम नहीं लगेगा, चाहे जितना तेज टीचर हो। सौ क्वेश्चन की शीट बनाने के लिए कितना टाइम लगना चाहिए बच्चों? 200 मिनट। 200 मिनट कितने हो गए? तीन घंटे। मैं 40 मिनट के अंदर 100 क्वेश्चन की शीट को एडिट करके गूगल क्लासरूम पे अपलोड कर देता हूँ। All is called as my efficiency is increasing. Why? I am able to tap a resource, I am able to manage those resources which are available on this planet Earth for making my efficiency to go up और हायर. समझ में आया कि नहीं आया? तो इसके लिए फिर कुछ पढ़ना भी पड़ता है थोड़ा बहुत। कभी वो मास्टर क्लास आ जाती है ना फेसबुक पे हमारी दस रुपए की मास्टर क्लास ज्वाइन करें, तो ये सब टीचर्स को भी पढ़ना रहता है कि क्या मार्केट में नया चल रहा है। नहीं समझे इस बात को? पक्का? How does the society get develops? भाई अगर बिजनेस बहुत बढ़िया तरीके से मैनेज है, ज्यादा एम्प्लॉयज की जरूरत है, अच्छे स्किल्ड लोगों की जरूरत है, तो लोगों का एम्प्लॉयमेंट बेटर होगा। जो लोग पहले लूटपाट करते थे वो ई रिक्शा चलाने लग गए हैं। जो नॉर्मल परचून की दुकान पे पांच छह हजार रुपए की नौकरी करते थे, उनको रिलायंस स्मार्ट पॉइंट ने बोला हम पंद्रह हजार रुपए देंगे। जो नॉर्मल मुन्ना चाय वाले के यहाँ काम करते थे, बारहवीं पास कर गए, ट्रेनिंग कर ली, मैकडोनल्ड ने उनको डेढ़ सौ रुपए पर दिन पे हायर कर लिया है। तो what is happening children, इनका अर्निंग प्रोफाइल बढ़ गया, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ गया, ये भी ज्यादा खर्चा करने लग गए क्योंकि इनकी कमाई बढ़ गई। तो overall society happens to be developed. समझ में आई बात? एनहांस पर्सनल ऑब्जेक्टिव, भाई किसी भी एम्प्लॉय का पर्सनल ऑब्जेक्टिव क्या होगा? Working condition should be better. अगर आप अपने घर की मेड को दिन भर डांटते रहेंगे, उल्टा पुल्टा बोलते रहेंगे और तनख्वाह भी ठीक से नहीं दे रहे हैं और उसके पास स्किल है, तो हो सकता है वो किसी कॉर्पोरेट हाउस में जाकर झाड़ू पोछे का काम ज्वाइन कर ले, क्योंकि वहाँ उसकी सैलरी आपके या मोहल्ले वालों से मिलने वाले से बहुत ज्यादा होगी। सो, थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंस समझ में आ गया होगा सबको। चलिए, so management gives a common direction to all the individuals. Finance के लोगों को बोला भाई चीपेस्ट सोर्स ऑफ फाइनेंस से पैसा लेके आओ, जब पैसे की जरूरत हो पंप कर दो बिजनेस में। रॉ मटेरियल का सोर्स बेस्ट और सस्ता होना चाहिए।
टाटा नैनो गाड़ी क्यों बकवास साबित हो गई? सारा का सारा प्रॉब्लम परचेज डिपार्टमेंट का था चिल्ड्रन। इन्होंने इतनी बुकिंग्स ले ली कि सप्लाई टाइम पे पूरी करने के लिए कुछ अर्जी फर्जी वेंडर्स से इन्होंने सामान खरीदना स्टार्ट कर दिया। इन्होंने डीग्रेडेड स्टार्टर मोटर खरीदनी स्टार्ट कर दी। हुआ क्या कि गाड़ी में जब वो स्टार्टर मोटर लगी, लोगों ने स्टार्ट किया तो उसमें चिंगारी हुई और वहीं पे बगल में पेट्रोल टैंक लोकेटेड था और गाड़ी बन गई ओम नमः स्वाहा। खोपड़े में बात गई तो फाइनेंस का प्रॉब्लम नहीं, प्रोडक्शन का प्रॉब्लम नहीं, यहाँ किसका प्रॉब्लम आया? परचेज का। Is that understood? तो अगर कोई भी बिजनेस चाहता है कि हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो, हमारा सो कॉल्ड वेल्थ मैक्सिमाइज हो शेयर होल्डर का, हमारी सेल बढ़े, तो सारे डिपार्टमेंट्स को मिलकर काम करना चाहिए। तो जैसे एक स्कूल, अच्छा स्कूल कब होता है बच्चों? वहां पे सिर्फ पढ़ाई अच्छी हो बस, नो, पढ़ाई भी अच्छी हो, डांस ड्रामा को करिकुलर एक्टिविटीज भी अच्छे हो। पता लगा को करिकुलर एक्टिविटीज तो अच्छी है बट पढ़ाई के लिए टीचर्स अच्छे नहीं है, क्या ढेर सारे बच्चे वहां जाना पसंद करेंगे? नो। पढ़ाई ही पढ़ाई होती रहती है, कोई भी को करिकुलर डेवलपमेंट है ही नहीं, क्या बच्चे वहां जाना पसंद करेंगे? बिल्कुल भी नहीं। तो इसीलिए दोनों चीजें साथ साथ चलती हैं। समझ में आ गई बात? So people understood what is the meaning of overall goal children. तो ओवरऑल गोल में सेल्स मैक्सिमाइजेशन भी आएगा, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन भी आएगा। अगर आप एनजीओ हैं, HelpAge India, Child Relief and You, तो आपका लॉजिक क्या होगा? आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को सर्व करें। समझ में आ गया? तो रोटरी क्लब का गोल है कि कैटरैक्ट का जो प्रॉब्लम बूढ़े लोगों में इंडिया में है उसको कम करना है। तो रोटरी क्लब कैंप लगाता है हर तीन महीने में, मान लीजिए किसी शहर में, और सौ लोगों की फ्री सर्जरी स्पॉन्सर करता है, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जब इसको देखें तो रिच पीपल और those who can afford वो रोटरी के मेंबर बने, और लोगों के थ्रू रोटरी में डोनेशन आएगा और डोनेशन से लोगों के अंधेपन का इलाज होगा। आप लोग मत चले जाइएगा, नहीं सर हमको घर वाले बोलते हैं अकल के अंधे हो, आंख के अंधों का इलाज है वहां, मतलब कैटरैक्ट वालों का, अकल के अंधों का इलाज मेरे यहाँ ही है बस। Is that understood? चलिए, अंडरस्टूड this? चलूं आगे। Useful in dynamic environment, organisations change हो रही हैं। नोकिया की स्टोरी आपको शायद पता होगी, मैं बता देता हूं। 1992 के आसपास इंडिया में मोबाइल फोन जैसा कुछ आया बच्चों। उसके पहले तो लैंडलाइन फोन ही हुआ करते थे। आपके घर में शायद लैंडलाइन फोन अब होगा भी नहीं, अब हिस्ट्री की बुक में नजर आता है वो। 93 में जैसे वो टुल्लू पंप के बारे में आपको बताया था, वाटर पंप था, कंपनी का नाम था Tullu, T U L L U. Kullu मत समझ लीजिएगा, मनाली चले जाएंगे आप, आपके घर में भी होगा शायद। ओके, इतना फेमस हो गया ये वाटर पंप, इतनी इसकी एफिशिएंसी बढ़िया थी, इतना तेज पानी चढ़ाता था, लोग दुकान पे जाके ये नहीं कहते थे वाटर पंप दे देना, लोग बोलते थे एक टुल्लू दे देना जरा। तो वो शब्द क्या बन गया, टुल्लू का मतलब वाटर पंप। हमारे कूलर में टुल्लू लगा था, खराब हो गया, घर का टुल्लू जल गया, actually it is water pump जल गया। तो ब्रांड प्रोडक्ट का नेचर बन गया बेसिकली। तो वैसे ही मोबाइल फोन का मतलब क्या होता था, नोकिया। लोग दुकान पे जाते थे, बोलते थे, जरा नोकिया देना। मतलब मोबाइल फ़ोन चाहिए। तो शॉपकीपर बोलता था, कौन सा मॉडल दिखा दे? नोकिया दो भैया, जो भी बढ़िया हो उसमें। अंडरस्टूड this तो मारुति का भी शेयर इंडियन मार्केट में इतना नहीं था जितना इनका वर्ल्ड मार्केट में था चिल्ड्रन। अगर धरती पे सौ मोबाइल बिकते थे तो 98 प्लस शायद नोकिया ही बिका करता था। इंडिया में जब लॉन्चिंग हुई तो Nokia was the best brand best brand. और I also remember हमारे घर में 1996 में पहला मोबाइल खरीदा गया था नोकिया का। The cost was children 14,900 आज भी कहीं पे शायद रखा होगा। मैं रखता हूँ उसको दिखाने के लिए बच्चों को। नज़र नहीं आ रहा भी दिखाऊँगा किसी दिन आपको मैं। और एक वो वीडियो भेजना था भूल गया था पिछले टर्म पे। आज याद रहेगा तो आज भेज देंगे। और ऐसा मोबाइल था बच्चों जितना बड़ा आज मोबाइल होता है उससे डबल साइज़ की सिर्फ़ इस मोबाइल की बैटरी हुआ करती थी। And the model was Nokia two one one two ये जो मॉडल्स हैं तो हाईली एडवांस मॉडल्स हैं ये इनके स्मार्टफोन्स हैं और इनका ओएस था Symbian Symbian S thirty Symbian S forty Symbian S sixty ये इनका सो कॉल्ड स्मार्टफ़ोन का सॉफ्टवेयर था। बहुत बढ़िया काम करता था। हाँ एंड्रॉइड की तरह नहीं था basically but nonetheless Android से कम भी नहीं था। तो इतना महँगा मोबाइल फ़ोन था चिल्ड्रन और जो फीचर इसमें थे, आज इतने फीचर्स अगर आपको चाहिए तो बारह सौ रुपए के मोबाइल मिल जाते हैं। एसएमएस तो जाता ही नहीं था उस जमाने में, सिर्फ़ कॉलिंग के लिए यूज़ होता था बस। बटन वाला फ़ोन होता था normally got it clear touch screen तो बहुत बाद में इंडिया में आए तो मैंने वो जनरेशन भी खैर देखी हुई है। तो इन that case सबसे पहले जब गूगल ने एंड्रॉइड लॉन्च किया तो ये लोग नोकिया वालों के पास गए और बोला कि भाई हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करिए, बहुत बढ़िया है आईओएस से भी अच्छा काम करता है। अब भाई जिसका प्रोडक्ट ऑलरेडी बिक रहा हो, वो कहावत है ना भाई, जिसका पानी बिकता है, क्या वो तेल बेचेगा? नहीं बेचेगा। तो वही चीज़ यहाँ पे भी बच्चों, धमाकेदार सेल, भयंकर, लोगों की लाइन लगती थी फ़ोन खरीदने के लिए। तो इन्होंने गूगल वालों को घास नहीं डाली। गूगल वाले चले गए सैमसंग के पास। सैमसंग का वैसे ही बंटाधार था उस जमाने में। तो सैमसंग को उन्होंने बोला कि भाई आप हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करिए, आईओएस से बेटर काम करता है ये। तो उनको क्या था भाई, उनकी दुकान तो वैसे ही चौपट थी, समझ में आ गया। तो जैसे गधे पे चार मन का बोझ वैसे बीस मन का बोझ, तो दुकानदारी चौपट थी। उन्होंने कहा चलो एंड्रॉइड ठूसते हैं एक बार। बस वही था, दांत गड़बड़ थे, शेप डी शेप था, एक्सीडेंट हुआ, मुँह पे चोट लगी, दांत नए लग गए, चेहरा स्मार्ट हो गया। तो सैमसंग वालों की दुकानदारी वैसे ही चौपट चल रही थी, इन्होंने एंड्रॉइड यूज़ किया और सो कॉल्ड दिन दुगनी शाम चौगनी, रात को क्वाड कोर और भोर में ऑक्टा कोर तरक्की होने लग गई। और नोकिया को लोगों ने स्टार्ट कर दिया नोकिया, अब आपको नहीं लेना है। उसके बाद धीरे धीरे अब ये भी एंड्रॉइड में चले हैं, बट इनकी दुकानदारी चौपट हो चुकी है। तो इनका मार्केट शेयर इस समय पाँच परसेंट से भी कम है। तो सर ये करते क्या आजकल? ये कनेक्टिंग सिग्नलिंग डिवाइसेस बेचते थे ओरिजिनली भी, आज भी यही बेचते हैं। जो टावर्स पे इक्विपमेंट्स लगे होते हैं मोबाइल फोन कंपनीज के, तो एरिक्सन, सोनी, सीमेंस, नोकिया, ये सब उसको बेचते हैं बेसिकली। तो अब ये एंड्रॉइड पे आ गए हैं, बट प्रॉब्लम तो ये समझ में आ गया। अगर आप डायनेमिकली चेंजिंग एनवायरनमेंट में अपने आप को चेंज नहीं करेंगे, अपने आप को अपग्रेड नहीं करेंगे, तो आपको मार्केट से क्या करना पड़ेगा बच्चों? एग्जिट करना पड़ेगा। Is that clear? तो बच्चे आज भी वही पुराने जमाने के क्वेश्चन आंसर रट के चले जाते हैं। अंडरस्टैंडिंग पे ध्यान कितना है? जीरो। कहते हैं पढ़ के तो सब गए थे एग्जाम में, तो एक क्वेश्चन नहीं लिख पाए हम, क्योंकि आप पढ़ के गए थे कलर्स, वहाँ पे पूछे गए शेड्स। आप पढ़ के गए थे फर्नीचर, वहाँ पे पूछ लिया गया मॉडुलर किचन। तो जो पढ़ के जाएँगे वो तो नहीं आने वाला, आप भूल जाइए इस चीज को। जो समझ के जाएँगे एग्जाम में वो आएगा। Is that clear? तो समझना is much more important than पढ़ना बेसिकली। खोपड़े में बात गई तो पढ़िए, रटिए बेचने के लिए और समझिए नंबर लाने के लिए। अंडरस्टूड दिस? अंडरस्टूड दिस? चलिए, इंक्रीजेस द एफिशिएंसी। भाई सिंपल सी बात है, आज काफी इंप्लॉइज ऐसे हैं जिनको उनका एम्प्लॉयर बोलता है भाई आपको एक प्रेजेंटेशन देना है, और अब वो पगला गए कि पांच छह घंटा लगेगा प्रेजेंटेशन बनाने में। काउंटर पार्ट बगल में एक एम्प्लॉय बैठा था, वो पंद्रह मिनट बाद जाके बॉस को अपनी प्रेजेंटेशन दिखाया, अप्रूव हो गई और उसका प्रमोशन ऑफिस में हो गया। कैसे प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हुई चिल्ड्रन? उसने एआई टूल्स को यूज कर लिया, ऑटोमेटिकली उसकी पीपीटी तैयार हो गई। तो अगर आपको अपनी एफिशिएंसी बढ़ानी है, you should be doing better planning, you should organize the things better, you should direct your personnel जो काम कर रहे हैं कि किसको कब क्या कहां काम करना है, and number of people required at particular places should be properly planned, then only your organization will happen to grow up. तो जब सबसे पहले एआई की बात दुनिया में आई, हो सकता है दस साल पहले से चल रहा होगा, फेमस तो अभी चार पांच साल से हुआ मान लीजिए, तो सबसे पहली कंपनी जो आई होगी मेरे ज्ञान में जो है, that is open AI. What चलन? ओपन एआई, जिनका ये चैट जीपीटी है, फिर ये डैल ई वगैरह आ गई एंड ऑल that. Google को लगा कहीं हम मार्केट से आउट ना हो जाएं, चलो काम करते हैं, तो बार्ड एआई करके इन्होंने अपना एप्लीकेशन लॉन्च किया। Got it clear? और एक्चुअली में Bada was the name of Samsung first operating system in mobile phones. तो इनको लगा कि कहीं सैमसंग वाले हमको कल को स्यू ना कर दें, तो इन्होंने बार्ड एआई को चेंज करके क्या बना दिया?
जेमिनी बना दिया। तो इनके एआई का ब्रांड नेम क्या चल रहे हैं? जेमिनी। ऐसे ही सैमसंग वालों को लगा कि गैलेक्सी फ़ोन तो हमारा बड़ा फ़ेमस है मार्केट में, बट लोग एआई एनेबल्ड होना चाहते हैं, तो नाम क्या ऐड कर दिया? गैलेक्सी एआई फोन्स खरीदिए। सब फर्जी है, सब वही फ़ोन थे, सिर्फ़ नाम जोड़ दिया तो लोगों के अंदर एक इंट्यूशन आ गया कि ये प्रोडक्ट पहले से अपग्रेडेड है। तो अगर आपको मार्केट में एफिशिएंसी अपनी बढ़ानी है तो आपका GANAGEMENT एकदम ठीक होना चाहिए, फर्स्ट मूवर एडवांटेज होना चाहिए। जो बाज़ार में नया आया उसके साथ शादी कर लो, तभी चलोगे, वरना चल नहीं पाओगे। ये शादीशुदा जीवन में नहीं अप्लाई करना, बस ये BUSINESS में अप्लाई करना है। Is that clear और नॉट? पक्का? तो अगर मैं आपको लेक्चर दे रहा हूँ और मैं आपको एमसीक्यू पे बिल्कुल भी ट्रेनिंग ना दूँ, आपको लगेगा सर बाकी सब तो सही है सर, पढ़ाते भी आप ठीक ठाक ही हैं, हमें समझ में भी ठीक ठाक आता है, बट हम एग्जाम में क्यों फ्लॉप हो जाते हैं? मैंने आपको मूवी दिखाई है दौड़ने की, बट कभी दौड़वाया नहीं, तो आप दौड़े तो गिर गए। तो इसलिए दौड़वाना बहुत जरूरी है। तो आज ही मैंने रिहर्सल की है इस चैप्टर पे, साढ़े चार सौ क्वेश्चन की डेटाबेस इकट्ठी की है। बोर्ड में तीन से ज्यादा क्वेश्चन इस चैप्टर पे नहीं आएगा, एमसीक्यू दो ही तीन आता है चैप्टर से मान लीजिए, ओके। बट जब आप उन चार साढ़े चार सौ क्वेश्चन की बफर प्रैक्टिस करेंगे तो आप कहेंगे सर शीट से ही क्वेश्चन आया था। पूरा पहाड़ मैं आपको खिला रहा हूँ, पूरा पहाड़। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? चलें आगे बच्चों, चलिए। डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी, सोसाइटी कैसे डेवलप होती है भाई? एकदम सिंपल सा कॉन्सेप्ट है चिल्ड्रन। आप अगर सोसाइटी में ज्यादा से ज्यादा एम्प्लॉयमेंट लेके आएँगे, लोगों को अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स देंगे। जैसे सर एक एग्जांपल दीजिए, किसी जमाने में जब हम स्टूडेंट थे तो कुछ कॉपीज ऐसे मिलती थी चिल्ड्रन, फोर्टी रुपी पर केजी। What पर केजी? क्योंकि रफ वर्क बहुत करना पड़ता था मैथ्स में भी, अकाउंटेंसी में भी एंड ऑल that, तो इसलिए चालीस रुपए की एक कॉपी अफोर्ड नहीं कर सकते थे और एक केजी में कम से कम पाँच रजिस्टर्स चढ़ जाते थे, तो we use to buy this. अब इससे सबसे ज्यादा झटका किसको लगा बच्चों? आईटीसी वालों को। इन्होंने ज्ञान लिया, जो हमारी अच्छी ब्रांडेड कॉपी होगी वो तो हम महँगी बेचेंगे, और जो कतरन निकलती है बाइंडिंग हाउस में उसको इकट्ठा करेंगे, उससे पेपर बनाएँगे और मार्केट में पेपर बेचेंगे उनको जो स्पाइरल रजिस्टर बेचते हैं। तो स्पाइरल रजिस्टर आपको एटी रुपीज में मिल जाएगा, having how many pages children? 300 pages basically. तो अब यहाँ पे सोसाइटी कैसे डेवलप होगी भाई? जिन लोगों को अभी तक काम नहीं मिलता था वो रिसाइकिल पेपर की कॉपी बनाने के काम में लग जाएँगे। अभी तक हम अपना रिसाइकिल पेपर एकदम कबाड़ में लगभग फ्री के दाम पे मान लीजिए बेच देते थे, और हमारी कॉपी का जो प्राइस था वो था पैंतालीस रुपए।
पेपर हमने बेचना स्टार्ट कर दिया, उससे जो इनकम हुई, उससे हमारी कॉपी की प्राइस रिड्यूस होके कितनी हो गई चिल्ड्रन? थर्टी फाइव और दस रुपए में हमने ये कागज़ बेच दिया तो हमारा रेवेन्यू एकदम मेंटेन्ड है। एंड अल्टीमेटली वो स्टूडेंट्स जो महँगी कॉपियाँ अफोर्ड नहीं कर पाते, उनको भी एटलीस्ट कॉपी मिलेगी। इतनी बात समझ में आ गई। अगला एग्ज़ाम्पल सुनिएगा। टाटा का एक बहुत बढ़िया स्टोर है children what it is named as West Side महँगा ब्रांड है बेसिकली सस्ता ब्रांड नहीं है। बट इनको लगा कि हम मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास को कैसे फ़ीड करें? हमको तो इनको भी अपना प्रोडक्ट बेचना है, हमको तो इनको भी अपना कस्टमर बनाना है तो इन्हें किस नाम से कपड़ा बेचा जाएगा? जूडियो तो कुछ लोग व्हील इस्तेमाल करेंगे और कुछ लोग सर्फ एक्सेल। तो कंपनीज़ ये काम करती हैं, सस्ता प्रोडक्ट टाइड के नाम पे बेच दिया और महँगा वाला एरियल के नाम पे बेच दिया। नहीं, टाइड और सर्फ एक्सेल की कंपनी अलग अलग है शायद। बात समझ में आई? तो आप लोग रईस लोग हैं, आप वो बॉटल वाला शैम्पू लेंगे, बट जो गरीब लोग हैं सैशे वाले ले लेंगे। तो कंपनी को दोनों तरह के कस्टमर मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं? एयरपोर्ट पे, राजधानी में, एयरप्लेन में अगर कोल्ड ड्रिंक बिकेगी तो कैन वाली और उसकी एमआरपी सत्तर रुपए होगी। What it clear? और normal railway station, three tier compartment, bus stop, इस पे बीस रुपए वाली। एक छोटा सा इसका एग्जांपल देता हूँ। नेस्कैफे का नाम सुना है बच्चों? एक इनका स्टील का कैन आता है, वो पता नहीं कौन सी कॉफी होती है, मैंने तो प्राइस देख के वापस लौटा दिया दुकानदार को। The price is seventy rupee, same taste, same flavour, same quantity. अगर आप टेट्रा पैक में खरीदते हैं the price is rupee fifty. कानून बोलता है कि आप सेम कमोडिटी को दो दाम पे नहीं बेच सकते। कमोडिटी सेम है कहाँ? स्टील वाले पे लिख दिया एक्सक्लूसिव प्लेटिनम पैक और टेट्रा पैक पे लिख दिया फॉर फैमिली पैक। नहीं समझ में आई बात? छोटा चिप्स का पैकेट आपको मिलेगा बीस रुपए का, समझ में आ गया? इसकी क्वांटिटी कितनी होगी? लगभग तीस ग्राम। कितनी? तीस ग्राम। वही आलू बॉईल करके शेप दे दिया प्रिंगल के नाम पे शटल कॉक के डिब्बे में, वेट हो गया पचास ग्राम और रेट कितना हो गया? एक सौ बीस रुपए। तो वेट लगभग साठ परसेंट बढ़ाया, दाम हमने कितना बढ़ाया? छह सौ परसेंट। कितना? छह सौ परसेंट। समझ में आ गया? तो ये नेस्कैफे में भी ऐसा ही है चल रहा है। तो हमने उसकी पैकिंग थोड़ी सी चेंज कर दी और कस्टमर से पैसे ज़्यादा ले लिए। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? तो अगर बेंगलुरु में किसी पर्टिकुलर कैफेटेरिया में आप बैठे हैं तो आपको ये सत्तर रुपए वाला मिलेगा। प्रतापगढ़ में बैठे हैं और नॉर्मल सा रोड साइड कैफेटेरिया तो कितने वाला मिलेगा? बीस रुपए वाला। तनिष्क जाएँगे, मेकिंग चार्जेस बाईस कैरेट की ज्वेलरी पैंतीस परसेंट। और एक अभी नया स्टोर इन्होंने खोला मियाँ करके, वहाँ पे बारह कैरेट की ज्वेलरी आपको बेचेंगे, समझ में आ गया? मेकिंग चार्ज वहाँ पे भी पैंतीस परसेंट ही है। तो ज़्यादा कस्टमर जिनकी इनकम कम है वो बाईस कैरेट की ज्वेलरी तो ना खरीद पाएँगे। Where they would go?
मियाँ में जाएँगे, बारह कैरेट खरीदेंगे। तो टाटा बोले, चाहे बारह खरीदो, चाहे बाईस खरीदो, हमको तो सोलह सौ रुपए प्रति ग्राम मेकिंग चार्ज लेना है। सोलह सौ रुपए पर ग्राम। चाहे तुम बाईस कैरेट का सामान खरीदो, चाहे बारह कैरेट का खरीदो, हमारी दुकानदारी तो उतनी ही है। तो डेवलपमेंट ऑफ़ सोसाइटी किससे होगा? जब हम बारह कैरेट की ज्वेलरी बेचेंगे। Is that clear is that clear चलें आगे बच्चों। आगे चलें। तो पहले तनिष्क ने 22 कैरेट के लिए तनिष्क खोला 16 से 18 कैरेट के लिए कार्टलेन खोला। अब जब लगा कि गोल्ड और महँगा हो रहा है बट लोग अफोर्ड नहीं कर पाएँगे तो 12 कैरेट और 10 कैरेट के लिए मियाँ का स्टोर खोल दिया। कल को हो सकता है टिया का स्टोर खोल दे, उसमें दो कैरेट की ज्वेलरी बिकेगी। लोग कहेंगे लोहा ही ओढ़ लेते हैं। चलिए। Enhance personal objectives. When you hire an employee and do not plan to get him fired, you should create what children? Team spirit. Team spirit कैसे आएगी? पूरी टीम को एक एक बोतल स्पिरिट दे देंगे, पी जाओ। ऐसा होगा? नो no. बोला जाएगा कि पूरे ऑफ़िस, पूरे ऑर्गेनाइजेशन में अगर सेल्स बढ़ेंगी तो तो सबको इंसेंटिव मिलेगा। दस लोग में से चार तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं बट छह नहीं कर रहे हैं। तो छह का कोई एफर्ट ही नहीं है, सिर्फ़ चार का है तो उतनी ज़्यादा सेल बढ़ेगी नहीं, ठेंगा इंसेंटिव मिलेगा। तो अगर इंसेंटिव चाहिए तो पूरे ऑफ़िस को काम करना पड़ेगा। समझ में आ गया? Then we have cooperation आप किसी दिन स्कूल में एब्सेंट हो गए तो आपका फ्रेंड सहेला सहेली क्या करेगा? आपको होमवर्क दे देगा या मना कर देगा, कह देगा, नहीं, आज कुछ पढ़ाई नहीं हुई है। अरे, हम जिस दिन नहीं जाते, उसी दिन कुछ पढ़ाई नहीं होती है। अगले दिन जाके देखो, बहुत ज़्यादा पढ़ाई हुई हुई है। तो ये धोखेबाज निकल गया, आपको गब्बर बनना पड़ेगा। समझ में आ गया? तो कोऑपरेशन किसको बोलते हैं children an employee a worker may help somebody else इससे होगा क्या कि ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का प्रमोशन भी होगा। तो अगर मिस्टर एक्स को कोई जॉब दिया गया कि भाई तुम्हें एक करोड़ रुपए छह महीने की सेल टारगेट पूरी करनी है, उसका टारगेट तो पूरा हो गया, बट उसके पास दस पंद्रह लाख के ऑर्डर्स और हैं, तो वो अपने ही नाम पे ऑर्डर दे दे, या जिस बेचारे दोस्त का ऑफ़िस में टारगेट पूरा नहीं हो पा रहा वो ऑर्डर उसके नाम पे दे दे। That is again called as what children team spirit. तो आज वो किसी की हेल्प करेगा तो कल को कोई उसकी भी हेल्प करेगा। Is that clear? और जब पूरा ऑफ़िस ग्रो करेगा तो एम्प्लॉयर अच्छे इंसेंटिव्स भी सबको दे देगा। So all will be getting what children? Better remuneration. समझ में आ गई बात? And as an employee we should be committed to our organization या we should be a total धोखेबाज टू our organisation. जैसे मूवीज़ में नहीं होते कुछ पुलिस वाले, पैसा तो सरकार से लेते हैं और चुगली गुंडे बदमाशों की करते हैं, तो they do not have any commitment. समझ में आया? नहीं समझ में आया? तो अगर टीम स्पिरिट होगी, कोऑपरेशन होगा, कमिटमेंट होगा, तो आपका ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करेगा, ऑर्गेनाइजेशन तरक्की करेगा तो आपकी सैलरी इंसेंटिव भी बढ़ेगा, और जब वो बढ़ेगा तो overall organization will be successful. समझे इस बात को? पक्का?
COORDINATION. अब बच्चों दो वर्ड्स हैं, बड़ा कंफ्यूज होते हैं लोग इसमें, ध्यान से सुनिएगा। One is called as cooperation and other is called as coordination. If I am unable to fulfill my targets, my so-called colleague may help me out. It is known as what? Cooperation. I am working in an office, in an office, sorry, at a particular position, और आप भी उसी ऑफिस में एक पर्टिकुलर पोजीशन पे काम करते हैं। पहले फाइल आपके पास आएगी, आप अपना काम पूरा करके मेरे को फॉरवर्ड करेंगे, बट जब तक आप काम कंप्लीट नहीं करेंगे फाइल में मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। This is called as what children? COORDINATION. तो you can say कि cooperation is not formal in nature. I repeat, it is not formal, it is informal, but coordination is formal in nature. इतनी बात सबको समझ में आ गई? तो GAIDANCE तब तक अच्छा नहीं होगा जब तक coordination as well as cooperation ना। तो you missed your school on a particular day, आपके फ्रेंड ने आपको पीडीएफ बना के व्हाट्सएप कर दिया, what he happens to do? Cooperation. But मान लीजिए आप और आपका दोस्त किसी प्रोजेक्ट में थे, कुछ काम आपको करना था, कुछ उसको करना था, आपने अपना काम कर लिया बट उसने अभी तक काम कंप्लीट नहीं किया है, क्या सबमिशन हो पाएंगे? नहीं हो पाएंगे। तो प्रॉब्लम किस चीज की आ रही है? COORDINATION की। तो ये दो बातें याद रखिएगा, ये बहुत काम आएंगी आपको। So what is formal children? What is formal? Coordination children. And what sounds to be informal? Cooperation. So this is called as informal and this is called as formal. तो अगर आप पीवीआर सिनेमाज गए और वहां पे टिकट तो आपको मिल गई, बट जो कैफेटेरिया वाला है, या मान लीजिए कैफेटेरिया में फूड तो है बट टिकटिंग का कुछ प्रॉब्लम हो गया, तो जब तक टिकट खरीद के इंसान मूवी देखने आएगा नहीं, क्या वो कैफेटेरिया में कुछ ऑर्डर कर पाएगा? नो। तो टिकटिंग काउंटर के प्रॉब्लम की वजह से किस डिपार्टमेंट का, सेगमेंट का बिजनेस चौपट हो गया? फूड एंड बेवरेज का बिजनेस चौपट करने में पूरा हाल टिकटिंग का था। Is that clear? Railways के टिकट्स कैंसिल हो जाते हैं सर्दियों में due to fog and all, तो आईआरसीटीसी की वजह से जो हमारा फूड का डिपार्टमेंट है रेलवेज का, उसका भी रेवेन्यू कम हो जाता है। तो this is the problem of what children? COORDINATION. समझ में आ गया? बट अगर हमारा Uttar Pradesh state road transport corporation Indian railways को बोले कि जिनकी भी टिकट्स आप कैंसिल कर रहे हैं, आप उनको टिकट्स दे दीजिए बसेस के, हम उनको ट्रैवल करवा देंगे एक डेस्टिनेशन से दूसरे डेस्टिनेशन जिनका टिकट कैंसिल हो रहा है। What they are doing children? Cooperation. But अगर हमारी transport ministry, ministry of railways actually अलग होता है, एयरवेज एविएशन अलग होता है, मिनिस्ट्री ऑफ एविएशन, और जो रोड ट्रांसपोर्ट है वो अलग है। मान लीजिए कि इन तीनों के ऊपर एक ministry of travel and tour बना दिया जाए और इन तीनों मिनिस्ट्रीज को उसके अंडर में डाल दिया जाए और एक रूल बन जाए कि जिसका भी एयर टिकट कैंसिल हो रहा है फॉग वेदर या किसी भी चीज की वजह से, उसको ट्रेन का या बस का टिकट ऑफर किया जाएगा। ले उसकी मर्जी, वो ना ले तो उसकी मर्जी। ट्रेन का टिकट कैंसिल हुआ अगर कहीं पे किसानों का धरना प्रदर्शन चल रहा था, पटरी उखाड़ दी, तो उसको एयर टिकट या बस सर्विस का सो कॉल्ड ऑप्शन दिया जाएगा, ये रूल बन जाए, then it is called as what? Coordination. Called as what? Coordination. But अगर इंडियन रेलवेज के टिकटिंग काउंटर पे जो लोग बैठे हैं, आप टिकट कैंसिल कराने गए, वो आपको बोल रहे हैं अच्छा यहाँ तो टिकट कैंसिल कर रहे हैं, वो बस से भी आप जा सकते हैं, जाके जरा एक बार वहाँ देख लीजिएगा। What is this? Cooperation. तो फॉर्मल इनफॉर्मल समझ गए सब लोग? नहीं समझे? पक्का कंफर्म? चलिए, so if I am floating a paper on Google Classroom, आप उसको अटेम्प्ट कर रहे हैं और सबमिट कर रहे हैं, और मैं आपकी ऑफलाइन या ऑनलाइन लाइव क्लास का टाइम किल नहीं कर रहा, this is called as what children? Coordination. कोई बच्चा कह रहा है सर हमसे वो डिलीट हो गया, गूगल क्लासरूम ठीक से काम नहीं कर रहा क्योंकि हमने गूगल ड्राइव अपलोड नहीं किया हुआ है, तो मेरे को व्हाट्सएप कर दीजिए, that's an individual benefit, it is cooperation. तो मम्मी की तबीयत खराब है, चाची ने कहा आप भाभी जी चिंता ना करें, खाना हम बनाएँगे, it is called as what? Cooperation. Corporation नहीं, कॉर्पोरेशन तो कंपनी होती है। Okay, cooperation, is that clear? But जब तक झाड़ पोछ करने वाली झाड़ू नहीं लगा देगी, क्या पोछे वाली पोछा लगा पाएगी? Not at all, it is coordination. Differences समझ में आगे चल रहे? चलें आगे, लिख भी लिया सबने? चलिए लेट्स कंटिन्यू फर्दर। तो coordination is the process that ensures कि एक पर्टिकुलर पर्सन के काम से जो दूसरे पर्सन को काम करना है उसमें ब्रेक नहीं आना चाहिए। One person so called de efforts, efforts de efforts should not hamper the efforts of somebody else as such. खोपड़े में बात गई। एंड यूनिटी ऑफ एक्शन का क्या मतलब है? यही हुआ बच्चों कि एक्स ने जब तक अपना काम कंप्लीट नहीं किया तब तक वाई उस पर्टिकुलर काम को स्टार्ट भी नहीं कर सकता। तो one person work is going to impact other person activity as well. तो अगर आपको अपना सेल्स मैक्सिमाइजेशन, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन कुछ भी करना है, आपका सारा काम जिस चेन ऑफ एक्शन से हो रहा है, that chain should not be broken basically. समझ गए कि नहीं? कंफर्म? तो अगर खोया ठीक से भुना नहीं है, क्या गुजिया ठीक से बन पाएगी? नो। तो खोया भूनने वाले की प्रॉब्लम की वजह से गुजिया तलने वाले को आ गई समस्या। That is known as what children? Coordination. अगर टाइम पे आपने प्रोडक्ट लॉन्चिंग पे मार्केटिंग करते टाइम सेल्स प्रमोशन ठीक से नहीं किया, प्रोडक्ट तो बाजार में है बट कस्टमर मार्केट में आ ही नहीं रहे हैं, प्रॉब्लम किस चीज की है? COARDINATION. शोरूम में गाड़ी खड़ी है, नई मिठाई हल्दीराम वालों ने, बीकानेर वालों ने लॉन्च कर दी, बट पब्लिक को इस बारे में कुछ पता ही नहीं है, प्रॉब्लम किस चीज का चल रहा है? COARDINATION. आईपीएल स्टार्ट होने वाला है, सट्टे वाले कहीं आ ही नहीं रहे हैं, क्यों? क्योंकि कोई एडवर्टाइजमेंट ही नहीं आ रहा है। Is that clear? तो प्रॉब्लम किस चीज की है? COARDINATION की। समझ में आया कि नहीं आया? चले आगे बच्चों। हाँ यस, लिख रहे हैं, लिखिए लिखिए।
सो, दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस हैं? आ गए बच्चों, काफी तो मैंने आपको बता दिया, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। फ्रीडम किसमें ज्यादा है, COORDINATION में या कोऑपरेशन में बच्चों? COORDINATION में ज्यादा फ्रीडम है ना, ना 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 ना, कोऑपरेशन ये तो पर्सनल है, इनफॉर्मल है, फॉर्मल चीजों में कहाँ से फ्रीडम हो जाएगी? Is that clear? Mummy घर में खाना बना रही थी, आपने सोचा कि चलो हम भी इनकी थोड़ी हेल्प कर दें, it is cooperation. But खाना बनने से पहले आटा गूंदने का काम आपका ही है, COORDINATION. तो ये डिफाइंड होता है, ये सेल्फ मोटिवेटेड होता है। COORDINATION में ही डिपेंडेंसी होती है, कोऑपरेशन में तो भाई दोस्ती यारी वाली बात है, हमारा मन करेगा तो हम आपकी मदद कर देंगे, वरना ठेंगा। Is that understood और नॉट? अब क्लास का टाइम बता दिया भाई, इतने बजे से क्लास है, people are suppose to attend, it is what COORDINATION. किसी बच्चे की क्लास छूट गई, टॉपिक नहीं समझ में आया, अच्छा ठीक है दस मिनट का अलग से एक लेक्चर ले लेंगे उस बच्चे के लिए, that is cooperation. Corporation में ये सब होता है। तो corporation is joint stock company. America में कंपनी को कॉर्पोरेशन बोला जाता है, इंडिया में जॉइंट स्टॉक कंपनी बोला जाता है। इसीलिए जब आपका कंप्यूटर स्टार्ट होता है जनरली, अगर एप्पल नहीं है तो लिख के आता है ना माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन, इंडिया में होता तो लिख के आता माइक्रोसॉफ्ट लिमिटेड। समझ में आ गया? Wider term covering all areas of business, सबकी ड्यूटीज असाइंड होती हैं। मार्केटिंग डिपार्टमेंट में कौन-कौन क्या काम करेगा, फाइनेंस में कौन-कौन क्या काम करेगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में कौन-कौन क्या काम करेगा, it is called as coordination. कभी अगर आपने वीडियो देखा हो इस तरह का, जहाँ पे ढेर सारी कार्स एक सप्लाई चेन में लगी हुई हैं, मैन्युफैक्चरिंग चेन में बेसिकली, एक का काम है सीट लगाना, उसने सीट लगा दी, दूसरा वाला स्टीयरिंग लगाएगा, this is what children, coordination. But अगर एक्स की स्पीड स्लो है, वाई की बहुत फास्ट है, तो वाई कह रहा है चलो नट बोल्ट टाइट करने में I will help you out, this is cooperation. Got it clear? Whole hearted support and departments, but ये ऑब्लिगेटरी है, फॉर्मल है, may lead to unbalanced development. जिस ऑफिस में कोऑपरेशन ज्यादा है, पर्सनल ग्राउंड्स पे ही होता है बेसिकली, वो हो सकता है ज्यादा तरक्की करे। बट जहाँ लोग सिर्फ उतना ही काम करते हैं जितना उनको बोला जाए, काम उतना ही करेंगे जितना बोला जाए, हो सकता है कोई पर्सनल एफर्ट नहीं दे रहे, तो ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है उतनी तरक्की ना कर पाए। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? Relationship children, as I told, this is formal and this is informal. चाट की दुकान पे एक इंसान की ड्यूटी थी पैकिंग की, एक की ड्यूटी थी टिक्की तलने की, एक की ड्यूटी थी पानी पूरी खिलाने की, एक की ड्यूटी थी वो टमाटर और दही बड़ा खिलाने की। अब एक एब्सेंट हो गया दही बड़े वाला, तो क्या दही बड़ा नहीं बिकेगा? जो दूसरा वाला है वो बेचेगा उसको। It is what children, cooperation. School में if a teacher remains absent on a particular day, उसकी जगह क्लास में कोई दूसरा टीचर आता होगा सब्स्टिट्यूशन पे, और वो सब्स्टिट्यूशन लिख के आता है। It is what COORDINATION है ये, लिख के आया, बाय रूल है ये। बट अगर एक टीचर कह रहा है मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है, तुम देख लो मेरी क्लास, तुम्हारा फ्री पीरियड है, तो इट इज कोऑपरेशन। पहले तो बोल दिया हाँ, वो भी नहीं गया, नब गया पहले वाला जिसके पेट में दर्द था, अब उसके दिमाग में दर्द हो गई है, पेट की दर्द ऊपर चली गई जब सैलरी कट गई। तो समझे कि नहीं समझे? पक्का? तो आपने देखा होगा आपके स्कूल में स्पोर्टिंग एक्टिविटीज होती होंगी, रेसेस होती होंगी, टीचर्स की ड्यूटी होती होगी मिड पॉइंट पे, एंड पॉइंट पे। कोई कहीं मान लीजिए बेहोश हो जाए तो उसको जमा कर दें अस्पताल में या क्लिनिक में जाके। सब राइटिंग में ड्यूटीज होती हैं। इट इज व्हाट COORDINATION. और कोई बेचारा टीचर ही बेहोश हो गया, क्या बोलेगा, अब इसकी तो ड्यूटी नहीं थी, कौन उठाएगा इसको जाके, चलो छोड़ दो, इसके घर से बुला के लाते हैं किसी को। तो दिस इज कॉल्ड एज, कुछ लोग बोलेंगे चलो इसको निपटाए आते हैं, मतलब छोड़ आते हैं हॉस्पिटल में। दिस इज व्हाट चिल्ड्रन कोऑपरेशन। समझ में आ गया? पापा की ड्यूटी थी शादी के कुछ साल तक बाद में मम्मी को हमेशा नानी माँ के यहाँ छोड़ने जाना और लेके आना। जब पापा को पता लगा मेरे को तो लिफाफा मिलता ही नहीं है अब, तो पापा कह रहे हैं खुद ही जाओ बच्चों के साथ और खुद ही आओ। बट पहले ड्यूटी दैट इज COORDINATION. अब ड्यूटी लग गई कि एक बच्चा मम्मी को छोड़ने जाएगा और दूसरा लेने, दिस इज आल्सो COORDINATION. एक जिसकी ड्यूटी लगी थी छोड़ने जाने की, वो कह रहा है मेरे स्कूल में एग्जाम है इसलिए मैं ही चला जाता हूँ, अच्छा एग्जाम छूट जाए। तो दूसरा कह रहा नहीं तू यहीं रुक, मैं जा रहा हूँ। इट इज व्हाट चिल्ड्रन कोऑपरेशन। समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? तो जैसे आज बैकअप क्लास है मान लीजिए फंडामेंटल्स की, तो it is not COORDINATION, it is cooperation. समझ गए? लिख दिया सबने बच्चों? चलिए लिख लिए झटपट फास्ट लिए। सो प्लानिंग करनी हो बिजनेस की, क्या कब कौन कहाँ कैसे, उसके बाद चीजों को ऑर्गेनाइज करना हो, कितना स्टाफ कहाँ पे चाहिए, who will be doing what type of work, output estimated से कम है तो चूड़ी कसेंगे और काम करो, ज्यादा है तो बोलेंगे कुछ दिन रेस्ट करो। इन सारी हरकतों को जिस माला में पिरो दिया गया बच्चों, इट इज व्हाट COORDINATION. तो इवेंट मैनेजर भी घर में क्या करते हैं शादी ब्याह के कार्यक्रम में, पहले तो मौसा जी टाइप लोग हुआ करते थे, वो चौड़े पट्टे वाला पजामा पहन के बैठ जाते थे पंद्रह दिन, शादी ब्याह वही करवाते थे। आजकल मौसा जी बहुत चतुर हो गए, पागल कुत्ता काटे मेरे को, मैं अपनी दुकान बंद करके आऊंगा, ऑफिस छुट्टी लेके आऊंगा, पकड़ लो इवेंट मैनेजर को, करा देगा सारा काम। इज दैट अंडरस्टूड? तो मेरा अगला टारगेट तो खैर यही है, पांच दस साल बाद इवेंट मैनेजमेंट स्टार्ट करूंगा सोच रहा हूँ, क्योंकि दो चार पांच लोग की शादी करा के एक्सपेरिमेंटेशन हो चुका है, काम पूरा ठीक से हो जाएगा। चार महीने से लेकर बहत्तर घंटे तक की शादी का अरेंजमेंट मैंने कराया हुआ है, सिर्फ और सिर्फ स्पाउस लेके आना है, बाकी सारा अरेंजमेंट हो जाएगा। और जितने पैसे मंगाएंगे उतने में हो जाएगा। अगर टेंट का पैसा नहीं है कोई बात नहीं, किराए पे छाता दे दिया जाएगा सबको। What it clear? चलिए, और नॉइज पोल्यूशन नहीं क्रिएट कराना तो सबको ईयरफोन दे दिया जाएगा, कहानी में गाना सुने और डांस करें। समझ में आ गया बच्चों COORDINATION का मतलब? तो सबसे बढ़िया COORDINATION का काम धरती पे कौन कर सकता है? सब लोगों की मम्मी। समझ में आ गया? उनसे अच्छा COORDINATION कोई नहीं कर पाएगा। पढ़ा मैं पाऊंगा, कर वो पाएंगी, वो थ्री डी में, मैं टू डी में। डन दिस?
everybody. तो हमारे घर में जब एसी की सर्विसिंग होती है तो घर वालों का, दोनों मम्मी लोग का, मतलब मेरी मम्मी और मेरे बेटे की मम्मी, स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन होता है दस बजे से पहले सर्विसिंग करा लीजिएगा। एक बोलता है करा लीजिएगा, एक बोलता है करा लेना। अब आप समझ सकते हैं कौन क्या बोलता है। गॉट it clear? बस आजकल दोनों लोग करा लेना बोलते हैं। तो ऐसा क्यों है भाई? क्योंकि उसके बाद गंदगी फैलेगी, फिर झाड़ू पोछे वाली आएगी तो वो उसी में समेट भी दे। It is what children? Coordination. Is that understood? समझ में आ गया? चलिए, सो प्लानिंग क्या होती है सब तो पता है बच्चों। हमारे चैप्टर का आखिरी टॉपिक COORDINATION का नेचर। बड़ा अच्छा नेचर है सर, बहुत बढ़िया आदमी है ये। अरे कहने का मतलब कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, जैसे management applicable at all levels, at all type of, in all type of organization होता है चिल्ड्रन, तो COORDINATION भी वो माला है जो सारे MANAGEMENT फंक्शंस को जोड़ के रखता है। तो आप ये बोल सकते हैं कि COORDINATION आपकी बुक का इंडेक्स पेज होता है। I repeat, आपकी बुक का इंडेक्स पेज होता है। जैसे आपका हार्ट पूरी बॉडी को कोऑर्डिनेट करता है, ब्रेन पूरी, तो बेसिकली COORDINATION का काम बॉडी में कौन करता है? लंग्स, आर्टरीज, ये ब्लड वेसल, ये सब क्या करती है? कोऑर्डिनेट करती है कैसे ब्लड को पास करवाना है। It is not the responsibility of one और two people, it is the responsibility of all. Top level policy बनाएगा, मिडिल लेवल कोशिश करेगा उसको एग्जीक्यूट कराने के लिए, और ऑपरेशनल में, अ, जो लेवल होगा, सुपरवाइजरी लेवल होगा, वो उसको इफेक्ट करेगा। One person can not do this, all the people would be required to do it for all. तो अगर एक्स के बाद काम वाई के पास जाना है, वाई के बाद काम जेड के पास जाना है, तो अगर पहले वाले ने अपना काम ठीक नहीं किया, क्या आगे काम ठीक हो पाएगा चिल्ड्रन? बिल्कुल नहीं हो पाएगा। It is again a never ending process. Ensures unity of action, जो मैंने आपको बताया कि अगर हमारा टारगेट है कि हमको कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा सेल्स अपनी बढ़ानी है, तो हो सकता है फाइनेंस वाले पर्सन को भी हम क्या बोलें कि तुम भी सेल्समैन बन जाओ। It is a deliberate function. Sir इसका क्या मतलब होता है? डेलिबरेट फंक्शन का मतलब ये डेलिबरेट वर्ड जो आया है ये इंड्यूस्ड से आया, ऑटोनोमस से नहीं आया है। आपको बोलना पड़ेगा, कुछ प्लानिंग करनी पड़ेगी, तब जाके उन चीजों को सक्सेसफुली अचीव करने के लिए you need to do what children? Coordination. So if there is a marriage ceremony to be conducted at your nearby so called colony, और उन्होंने आपको पकड़ लिया, थोड़ी सी हेल्प कर दीजिए, तो आपको एक एक करके सारी चीजों को पहले समझना पड़ेगा, उनका बजट क्या है, समझ में आ गया। और ऐसा होगा कि भाई पैसा हमने किसी इवेंट मैनेजर को दे दिया, वो सब काम खुद से कर देगा बिना आपके समझे? नो, आपको उसको बताना पड़ेगा कि भाई वो मेहंदी का स्टॉल कहाँ लगेगा, मॉकटेल्स कहाँ लगेंगी, पान जो पनेड़ी टाइप के लोग हैं क्यों गेट पे ही लगता है ताकि पूरी पार्टी में खा के पिच पिच थूकते ना रहे कम से कम। Is that clear? तो वो एकदम गेट के एंड में घोड़ा चाहिए कि घोड़ी चाहिए, बेसिकली सांड चाहिए कि गैया चाहिए। तो इट्स अ डेलिबरेट फंक्शन. कहने का मतलब people need to be instructed again again, they need to be informed again again. किसी को सपना नहीं आएगा। समझ में आ गया? चलिए एक एक करके एक्सपैंड कर देते हैं इसको।
सो हर लेवल पे चिल्ड्रन और हर टाइप ऑफ डिपार्टमेंट में, तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट मार्केटिंग डिपार्टमेंट से पूछेगा कि भाई कब तक हमको प्रोडक्ट रेडी करके डिस्पैच कर देना है बाजार में। पता लगा आपने तो टीवी में, न्यूज़पेपर में, रेडियो में एडवर्टाइजमेंट दे दिया, बट बाजार में प्रोडक्ट डिलीवर हुआ ही नहीं है। तो इन that case क्या फैक्ट्री की या बिजनेस की कोई इज्जत रह जाएगी? नो। तो it is to be ensured कि पहला एडवर्टाइजमेंट जब मार्केट में जा रहा है उसके पहले प्रोडक्ट अवेलेबल हो जाना चाहिए। कि अगर आपने देखा ब्लू और पिंक कलर के अलावा ग्रीन कलर का किंडर जॉय आ गया है, तो जिस दिन एडवर्टाइजमेंट पहले दिन रिलीज हो उसके पहले किंडर जॉय दुकान पे पहुँच जाना चाहिए। Is that clear? Company को एडवर्टाइजमेंट के लिए पैसा चाहिए, रॉ मटेरियल खरीदने के लिए पैसा चाहिए। लॉन्च है प्रोडक्ट का अक्टूबर में, दो महीना मैन्युफैक्चरिंग में लगेगा अगस्त एंड सितंबर, तो पैसा क्या दिसंबर में लेके आएँगे? पैसे का अरेंजमेंट मार्च अप्रैल में स्टार्ट हो जाना चाहिए। कोई भी कंपनी अगर अपने शेयर्स बाजार में बेचना चाहती है कैपिटल इकट्ठा करने के लिए, should the company do this बेवकूफी in the month of March? कोई ना खरीदेगा। People are planning their tax payments, financial year is about to end, वो अपनी सेविंग्स प्लान करते हैं, तो आपका शेयर आईपीओ में कोई भी नहीं लेगा। तो कब बेचें सर अपना शेयर? मई के महीने में बेचो। सर अप्रैल में क्यों नहीं? भाई बच्चों को स्कूल स्कूल ज्वाइन कराना होता है, पेरेंट्स को फीस देनी होती है क्वार्टरली, तो उनके पास पैसे नहीं होते हैं। मार्च के महीने में कोई मूवी आती है? नहीं, इसीलिए नहीं आती क्योंकि उनको उतना ऑडियंस व्यूअरशिप मिलेगा ही नहीं। सो इंटर रिलेटेड समझ में आ गया सबको? पक्का? चलिए, responsibility of all managers. So we cannot compel one person to manage all the things, children. As I said, top level का काम होगा पॉलिसी बनाओ, मिडिल लेवल का काम होगा इन पॉलिसीज पे जो भी लिखा है काम किससे कराना है, ऑपरेशनल लेवल से। तो अगर टॉप लेवल ये डिसाइड करता है कि हमारा प्लान अगले छह महीने फ्री रहेगा, उसके अगले डेढ़ साल तक फोर्टी नाइन रुपीज में लोग थ्री मंथ्स का रिचार्ज धीरे धीरे बढ़ाते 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 सात साल में ये कितना हो गया चिल्ड्रन? सात सौ बीस रुपए, चौदह सौ प्रतिशत से ज्यादा की ग्रोथ। तो ये पॉलिसी किसने बनाई? टॉप लेवल में। मिडिल लेवल का काम है मार्केट में एडवर्टाइजमेंट दो, ज्यादा से ज्यादा लोगों को अट्रैक्ट करो। और ऑपरेशनल लेवल का काम है कि जब लोग सिम एक्टिवेट कराने आए और वो बोल कि 199 का रिचार्ज कर दो, उनको अकल दीजिए, इसमें तो वन जीबी इंटरनेट मिलेगा, आप एक काम करिए बस पचास रुपए और खर्च करिए, टोटल 1.5 जीबी मिलेगा 249 में। तो जिसकी स्पेंडिंग कैपेसिटी 200 थी, आपने कितना खर्च करवा दिया? 250। कितने पैसे ज्यादा खर्च करवाए आपने? लगभग 25%। तो कंपनी का रेवेन्यू इसी तरह से बढ़ता है। शॉपकीपर्स बोलते हैं खरीदिएगा मत भाभी जी, देख लीजिए, देखने में थोड़ा कोई पैसे लगते हैं। दस लोग को कपड़ा दिखाएँगे तो दो तो खरीद लेंगे, फंस जाएँगे। समझ में आई बात कि नहीं आई बात? तो ये चीज, ये पॉलिसी किसने बनाई? टॉप लेवल में। समझ में आ गया? तो किसी शॉप पे आप जाइए और बोलिए ये बिस्किट कैसे दिए, सॉरी बिस्कुट कैसे दिए, नमकीन, कुछ लोग नहीं समझ पाते बिस्किट ना, नमकीन कैसे दिए, तो कुछ शॉपकीपर सिर्फ रेट बताते हैं, ये भी उनके मालिक ने पॉलिसी बनाई थी टॉप लेवल में। कुछ नौकर बड़े इंटेलिजेंट होते हैं, अरे रेट, अरे बड़ा सस्ता, खा के देखिए अच्छा कैसा है। अब जब खा लिया तो इतने दलिद्दर गिरे हुए बदतमीज तो हो नहीं मेरी तरह, नहीं पसंद नहीं है, अच्छा ढाई सौ ग्राम दे ही दो, शर्म के मारे इतना तो खरीदोगे खरीदोगे। दिन भर में ढाई सौ ग्राम खरीदने वाले अगर बीस कस्टमर भी टकरा गए तो पाँच किलो की सेल तो हो गई। तीस दिन में डेढ़ सौ किलो, एक साल में अट्ठारह सौ किलो। नहीं समझ में आया? पक्का? तो टॉप GAUIDE POLICY बनाता है। Is that understood well? Is that understood well? Middle level उस पॉलिसी को क्या करता है? एग्जीक्यूट कराता है। और who does the work actually children? The operational level. तो सबकी जिम्मेदारियाँ हैं, ये नहीं कि सिर्फ टॉप लेवल की ही जिम्मेदारी है। तो मम्मी की जिम्मेदारी है भाई take care of the family, खाना पीना ठीक ठाक देते रहें, बच्चों को ठीक ठाक सुदैया करते रहें। पापा का काम है जनरली भाई पैसे कमा के लाओ, प्लानिंग करो भविष्य के एंड ऑल दैट। समझ में आ गई बात? और सर बाकी घर में किसी कोई काम नहीं, सबको निकाल बाहर करें आज हम, बाकियों के भी काम है, भीड़ बढ़ाने के काम आते हैं लोग। इंटीग्रेट ग्रुप एफर्ट्स। अब ये एक मैप है बच्चों, थ्री डी मैप है, थोड़ा सा नजर आ रहा है सबको? क्या लग रहा है देखने में? वाह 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 वाह, ये मदरबोर्ड लग रहा था लोगों को। चलिए खैर गलती अनुष्का जी की नहीं है, मेरे को भी हर जगह कार और ट्रक ही नजर आते थे क्योंकि बिजनेस उस चीज का था ना। चलिए भाई तो चलते हैं आगे। ये हाउस का थ्री डी प्लान है चिल्ड्रन। ये ड्राइंग एरिया है, ये डाइनिंग एरिया है, ये किचन है, ये टीवी एरिया है, ये भी किचन टाइप कुछ लग रहा था मेरे को, कुछ होएगा। ये एक बेडरूम है, ये एक बेडरूम है, टू बी एच के का प्लान है चिल्ड्रन। तो सबसे पहला काम किसका होगा इस चीज पे? The work of an architect. Architect क्या करेगा? पहले मैप बनाएगा, प्लान बनाएगा, कैसे क्या कंस्ट्रक्शन होना है। उसके बाद हाँ ब्लूप्रिंट बोलते हैं, इसको करवाना पड़ेगा approve from the municipal corporation. Thereafter हमको ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा कि चीजों को कहाँ से बाय किया जाए, समझना क्या। इसके बाद आपको कॉन्ट्रैक्टर के साथ मिलके, मेसन वर्कर्स के साथ मिलकर स्टार्ट करना पड़ेगा भूमि पूजन के बाद कंस्ट्रक्शन का काम। तो अगर आर्किटेक्ट ने ही अपना काम नहीं किया, क्या अप्रूवल होगा? नो। आर्किटेक्ट ने काम कर दिया, अप्रूवल हो गया, बट अभी raw material, cement, sand, brick, iron bar, ये सब खरीदे ही नहीं गए, क्या कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगा? एब्सोल्युटली not. तो it is a group effort और it is one person work children? Group effort. तो सब लोग जब अच्छा करेंगे तभी एक ऑर्गेनाइजेशन तरक्की करेगा। नहीं समझे बात को? समझ में आ गया? क्लियरली अंडरस्टूड? चलिए Continuous process children, is it possible कि एक बार हमारे ऑफिस में जो काम हो रहा है हो गया, उसके बाद हम सो जाएंगे आराम से? बिल्कुल नहीं। तो जियो वालों ने क्या देखा, एयरटेल वाले रिंगटोन का भी पैसा लेते हैं, हर चीज का पैसा लेते हैं, हम 720 में सब कुछ दे देंगे आपको, कौन पैसा लग रहा है? Is that clear? Airtel का बिजनेस मॉडल क्या था? 10 लाख लोगों को 1500 का प्लान चिपकाएंगे। जियो का वर्किंग मॉडल क्या है? 30 करोड़ लोगों को 100 रुपए का प्लान चिपकाएंगे। Volume business, what volume business, खोपड़े में बात गई। एयरटेल क्या सोचता था? Quality of communication should be good. Jio क्या सोच रहा है? इस देश में गोबर भी बेच दो ना काउ डंग केक के नाम पे, कंडी अमेज़न पे बिक जाती है। और कौन लोग दिन भर मरे पड़े हैं फोन पे, नेटवर्क 10 बार कॉल लगाएंगे, 2 बार तो लगी जाएगी, हम सस्ता भी तो दे रहे हैं आपको। ओके, तो दोनों का एफर्ट अलग अलग था। तो जियो ने कहा पहले प्रीपेड से एंट्री मारते हैं, पहले कस्टमर इकट्ठे कर लें, रिटेन करने के लिए कौन सा लॉन्च कर देंगे card? Post paid. Got it clear? तो ये प्लानिंग आज की नहीं है, प्लानिंग स्टार्टिंग की है। पहले थोड़ा सा चारा डालो, एक बार आदत पड़ जाएगी उसके बाद प्राइस बढ़ा देंगे, क्योंकि आपका नंबर बैंक में, आधार कार्ड में, पोस्ट ऑफिस में, म्यूचुअल फंड में, क्रेडिट कार्ड में इतनी जगह रजिस्टर हो गया है कि आप चाह के भी उस चुड़ैल से छुटकारा नहीं पा पाएंगे। समझ में आ गया? तो सोची समझी चाल थी। जियो ने कभी भी रिलायंस ने नहीं सोचा था कि एयरटेल के कस्टमर मेरे पास आ जाएंगे। एयरटेल को भी पता था कि हमारे सारे वहां थोड़ा भाग जाएंगे, और इन दोनों ने प्लानिंग की थी अब कस्टमर के पास एक की बजाय दो दो फोन होंगे। समझ में आया कि नहीं आया? Clearly understood? चलिए, तो कंटिन्यूअस प्रोसेस समझ में आ गया। When one work gets over the other one starts. Is that clear? अब सब लोगों को मोबाइल भेज दिया प्रीपेड, अब क्या चिपकाना है? पोस्टपेड, या अलग अलग उसमें प्लान लगा दो, ये क्रिकेट प्लान चलेगा। What it clear? ये कुकिंग प्लान है, इस समय आप इस प्लान को एक्टिवेट कर लीजिए, सारे कुकिंग चैनल मिल जाएंगे। सारा धंधा पानी बढ़िया चल रहा था, अब क्या किया जाए? अब ओटीटी बेचते हैं। क्या बेचते हैं? ओटीटी। अभी कुछ दिन पहले मेरे पास ऑफर आया था, Jio cinema premium twenty nine rupees per month में ऑफर था। The price was fifty nine rupee per month, but first month का इंट्रोडक्टरी ऑफर था 29। और चतुर कितने हैं? 29 एक बार ले लिया, ऑटो पे एक्टिवेट करा लिया फिफ्टी नाइन रुपीज का। कितना? कि इस महीने तो 29, अगले महीने से मैं भी कम चतुर नहीं था, आप ही का टीचर हूं। पहले मैंने ऑटो पे एक्टिवेट कर दिया, रिचार्ज हो गया, दो दिन देख लिया, फिर ऑटो पे को डीएक्टिवेट करा दिया। अब 29 में पूरा महीना चलेगा, अगले महीने दूसरे नंबर से रिचार्ज करा लेंगे। चार पांच महीने इस तरह से कार्यक्रम चलता रहेगा। Is that clear? फिर दूसरा ओटीटी ले लेंगे। Is that clear? तो क्यों ट्वेंटी नाइन रुपीज का चूरन चटाया जा रहा है? ट्वेंटी नाइन तो बड़ा सस्ता है, एक बार आदत पड़ जाएगी ट्वेंटी नाइन की, ये कितने का हो जाएगा फिर? वन ट्वेंटी नाइन का। सब्र रखिए, सब्र का फल ज्यादा रेवेन्यू देके जाता है। सब्र का फल मीठा होता है, सुना था ना, सब्र का फल ज्यादा रेवेन्यू देके जाता है। Is that clear? बच्चे सोचे सर आप तो कुछ ऐसा नहीं करेंगे ना कि अभी ड्यूज आर लेस, चार महीने बीत जाएंगे, एग्जाम आने वाला है, अब फीस दस गुना। समझा क्या? नहीं, मैं भगवान से डरता हूं। चलिए भाई, Ensures unity of action, ये थोड़ा सा ग्रुप एफर्ट्स के जैसा ही है बच्चों। यूनिटी ऑफ एक्शन का मतलब जो भी हमने सो कॉल्ड प्लान बनाया, we have to see to it कि हमारे सारे डिपार्टमेंट्स उस प्लान को फुलफिल करने में लग जाएँ। शाहरुख खान का एक डायलॉग आपने सुना होगा, जब आप किसी चीज को बड़ी शिद्दत से चाहते हैं तो पूरी कायनात उस चीज को आपसे मिलवाने में लग जाती है। सुना था कि नहीं सुना था? यही पॉइंट है, यूनिटी ऑफ एक्शन की बात कर रहे थे शाहरुख खान जी। मैं सोच रहा हूँ एक क्लिप ऐड कर दूँगा बीच में। समझ में आ गया? समझ में आ गया? तो चाहे फाइनेंस डिपार्टमेंट वाला हो या चाहे बिलिंग डिपार्टमेंट का पर्सन हो, चाहे फ्लोर मैनेजर हो, तो आप अगर मैकडोनल्ड्स जाइए तो वहाँ पे अगर कोई इंप्लॉय खाली नहीं है तो जो मैनेजर होता है वही ऑर्डर लेने लग जाता है। वो कहे नहीं मैं मैनेजर हूँ। अगर कैमरे में दिख गया कि मैनेजर खाली बैठा और कस्टमर की क्यू लगी हुई है, उसको नौकरी से अगले दिन निकाल दिया जाएगा। तो everybody has to see to it कि भाई ऐसा नहीं कि मैं फाइनेंस का पर्सन हूँ तो मैं दूसरे डिपार्टमेंट में कोई बात ही नहीं करूँगा या मैं कोई आइडिया दूँगा ही नहीं। Is that clear? क्योंकि आप आइडिया देंगे तो आपका इंसेंटिव बढ़ जाएगा। तो समझ में आ गया? जब आप किसी चीज को शिद्दत से चाहते हैं तो सारी कायनात उसको मिलवाने में आपके साथ लग जाती है। It is what unity of action. Logic understood well? पक्का? तो अगर आपकी ठीक ठाक चंदा देने की हैसियत है तो सारे मीडिया चैनल्स आपकी ही तारीफ करेंगे। जो ना तारीफ करे उसको भी दो चार सौ करोड़ दे दो, वो भी तारीफ करने लग जाएगा। फाइन। डेलिबरेट फंक्शन। सो आप कुछ ऐसा माहौल क्रिएट कर दीजिए so that people employed in your organization are willing to work on their own. More तो करेंगे ही करेंगे, नहीं तो नो मोर हो जाएँगे ना, तो मोर तो काम करना ही पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा? इंसेंटिव वेज सिस्टम होगा, जिसका जितना ज्यादा आउटपुट उसका रेम्यूनरेशन उतना ज्यादा। समझ में आ गया? तो आप इसके लिए इंसेंटिव्स कैसे फिक्स करेंगे? बैंक में आप एम्प्लॉय हैं, भाई म्यूचुअल फंड का टारगेट इतना है, फिक्स डिपॉजिट बेचने का इतना, क्रेडिट कार्ड का इतना, लोगों से अपना बैंकिंग ऐप एक्टिवेट कराने का टारगेट इतना। तो जब आप टारगेट मीटअप करेंगे तो आपका इंसेंटिव बढ़ जाएगा। तो डेलिबरेट फंक्शन मतलब काम एम्प्लॉय अपने मन से बिल्कुल नहीं करेगा अगर उसको पता है I am getting twenty five fifty thousand salary, तो मेरे को टॉमी और मोती ने तो काटा नहीं, मैं ज्यादा काम करूँ, तो मैं ज्यादा काम अगर करूँगा तो मेरे को कुछ ज्यादा इंसेंटिव मिले। कुछ बच्चे स्कूल हफ्ते में एक दो दिन जाते हैं, बाकी नौकरी कर रहे हैं कहीं पे झाड़ू पोछे बर्तन की। कुछ डेली चले जाते हैं, घर में कोई काम ही नहीं है। कुछ ये सोचते हैं घर में पंखा बत्ती बचाना है तो चलो स्कूल चलो। End of the day school उनको एक सर्टिफिकेट देता है, किस चीज का? हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस का। Is that clear? अब लोगों को मजाक लगते हैं सब certificates, but the day you will be interviewed at Harvard, तो वो कहेंगे जो स्कूल में हंड्रेड परसेंट है वो ऑफिस में भी हंड्रेड परसेंट आएगा। जब वो देखेंगे एस यू पी डब्ल्यू में ग्रेड ए है और मैथ्स में सिक्सटी टू है, कोई बात नहीं, क्रिएटिव है इंसान, मैथ तो है ही दलित टाइप की, नाइन्टी परसेंट तो जो पढ़ाओ कभी जीवन में काम आना ही नहीं है। मैं तो कहता हूँ कि IT topper को लिया, ए I R one को, समझ में आ गया? और उससे कहो जाओ चालीस रुपए किलो का आलू पच्चीस में खरीद के ले आओ, तब तो मैं मानू मैथ्स में टॉपर है, नहीं तो किस तरह का टॉपर है। Is that clear और not? Is that clear और नॉट? तो सर कैसे आएगा चालीस का आलू पच्चीस में? कोई टेंशन नहीं है, एक गैया ले जाओ साथ में, छह सौ ग्राम आलू तुलवा लेना, चार सौ ग्राम गैया से कहना तुम खा लेना, मुँह भर लेना, और बाद में गैया के मुँह से आलू निकलवा दो, सैनिटाइजर से धो दो, चार सौ ग्राम तो फ्री का था ना आपका। जैसे कभी कभी बच्चे बोलते थे अपने दादाजी को, दादाजी बोलते थे हमारे जमाने में घर सौ रुपए में चल जाता था। पोता क्या कह रहा है, दादाजी कैमरा लग गया मॉल में, अब ना चलेगा सौ रुपए में खर्चा। तो ये समझ में आ गया बच्चों कैसे वर्कर्स को हम विलिंगली काम करवाएँ, क्या देकर उनको इंसेंटिव देकर। समझ में आ गया? तो डेलिबरेट फंक्शन मतलब काम करवाना है, अपने मन से वो नहीं करेंगे। तो स्कूल में जब भी कोई एक्टिविटी होती है, बच्चे तो वहीं बुढ़े खूसट, senior citizen of the family, अब हमसे नहीं होगा ये। टीचर कहता नहीं होगा तो ठीक है मैं प्रोजेक्ट में नंबर काट लूँगा। अरे क्यों नहीं होगा सर? अरे हम तो चार और करवा लेंगे, ऐसी क्या बात है। बीस नंबर की कीमत आप क्या जाने टीचर बाबू, बच्चे को जैसे चाहे वैसे नचवा सकती है। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये बहुत बड़ा एक हथकंडा है प्रोजेक्ट वर्क, जो बच्चों को उनके लेवल में मतलब औकात में रखता है। चलिए, कैसा भी टीचर को एकदम नफी तुली बात करनी है। पहले तो एक ही तो सब्जेक्ट में होता था, हमारे जमाने में तो खैर प्रोजेक्ट था ही नहीं, हम तो उस खेत की पैदावार हैं जहाँ छह पेपर छह सौ नंबर के होते थे, अब बीस बीस नंबर के प्रैक्टिकल वगैरह सब आ गए।
कह रहे थे कि प्रोजेक्ट के मार्क्स दे देंगे बट क्रिएशन के मार्क्स
नहीं दिया, चलिए कोई बात नहीं, हो सकता है बाद में जीवन में कभी कुछ मिल जाए आपको। सो COORDINATION के बगैर GAIDE MANAGEMENT सही होना बच्चों मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। तो अगर इंडियन रेलवेज को अपना रेवेन्यू बढ़ाना है तो खाली सीट पे कैसे तुरंत रिजर्वेशन मिले, टीटीज को टैबलेट दे दिए गए, टिकट कलेक्टर्स को बेसिकली, और जैसे ही ट्रेन डिपार्ट हुई टीटी ने एक स्टेशन पे अगर 500 लोग की बोर्डिंग थी और 497 ही बोर्ड हुए हैं तो वो तुरंत मार्क कर देगा कि तीन लोग गायब हैं। लोग इंटरनेट पे लाइव देखते रहते हैं, अगला स्टेशन दो घंटे बाद आएगा और आप टिकट बुक करा सकते हैं। पहले क्या होता था, इसकी ट्रैकिंग ही नहीं थी तो वो सीट्स पूरी खाली रहती थी। Is that understood? तो this is also what children, coordination between that TC, ticket collecting person, and that handheld device जो दी गई है। आजकल आपने देखा होगा टीटीज के पास हैंडल डिवाइस होती है। अभी हम लोग ट्रैवल कर रहे थे तो मेरी बेटी का टैबलेट डिस्चार्ज हो गया, कह रही पापा आप क्या करूँ, टीटी अंकल से दिलवा दो, मैं दिमाग खराब हो गया, इसमें तुम्हारा वो तोता हरे रंगा नहीं चलेगा। तो ये भी क्या है बच्चों, ये COORDINATION है। पहले इसीलिए ब्लैक में टिकट खूब बिका करती थी क्योंकि आपस में कोई COORDINATION था ही नहीं। समझ में आई बात? तो जैसे मैं गूगल क्लासरूम पे आपको जब वर्क देता हूँ तो एकदम बॉटम में आपने देखा होगा कैसे एरो टाइप हट बनी होती है, उसको आप स्क्रॉल करेंगे तो नीचे सबमिट का ऑप्शन आता है एड वर्क के ऊपर। तो सबमिट जब आप करेंगे तो टर्न इन का एक ऑप्शन आता है, फिर आप टर्न इन कर देंगे तो मेरे को पता लग जाएगा that you have submitted the assignment और नॉट। और अगर आपने वो काम नहीं किया तो मैं मान लूँगा कि आप दलिद्दर हैं और पढ़ाई लिखाई को लेना देना है ही नहीं। सर सिर्फ टर्न इन कर दे, ना करें तो उसका फिर दंड आपको चार पांच साल बाद मिल जाएगा। ओके, So coordination is not a separate function, मैंने पहले ही आपको बता दिया, like a thread in the garland, coordination is also a thread basically. Got it clear? और कहां से स्टार्ट होता है चिल्ड्रन? प्लानिंग के साथ साथ ही स्टार्ट हो जाता है। तो माला बनाते टाइम धागे में जब पहला फूल डलता है, समझ में आ गया, तो बस वही जो धागा था that is coordination. समझ गए सब लोग? लिखा होगा नोट्स में, नो नीड टू कॉपी। तो ये सारी बातें समझ में आ गई बच्चों, पक्का? तो आप एक एक चैप्टर पढ़ेंगे इन नामों में, टेंशन मत लीजिए। तीन इंपॉर्टेंस नोट कर लीजिए, जितना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन उतना ज्यादा COORDINATION. जैसे जैसे ऑर्गेनाइजेशन बढ़ता जाएगा बच्चों, COORDINATION की इंपॉर्टेंस भी बढ़ती जाएगी। स्कूल छोटा है कोई प्रॉब्लम नहीं, बड़ा हो गया cameras are required, security personnels are required, her floor पे चपरासी चाहिए, पानी चाहिए, हर जगह इंटरकॉम चाहिए ताकि communication among the staff easy हो जाए। जितना ज्यादा वैरायटी होगी हमारे BUSINESS में, सर मतलब ध्यान से सुनिएगा, आपके BUSINESS में so called there are multiple departments. I repeat children, there are multiple departments. Production department है, परचेज डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट है। सब की रिपोर्टिंग, सबने क्या-क्या काम किया है जानने के लिए we need to have a coordination. तो चाय की दुकान पे COORDINATION बहुत कम होगा, बट कैफे कॉफी डे में बहुत ज्यादा। मैकडोनल्ड्स के स्टोर दुनिया भर में, इंडिया में है, तो डेली की डेली सेल, क्योंकि ऑनलाइन ऑर्डरिंग है तो उनको पता लग जाता है कितनी है। जब उनको लगेगा पिछले पंद्रह दिन में हमारी सेल्स थोड़ी कम हो रही है, ऑफर फ्लोट कर देंगे, एक ऑर्डर पे चालीस रुपए का कूपन फ्री, ताकि अगले ऑर्डर पे वो एनकैश हो जाए। कॉफी लॉन्च की, people were not interested in buying, coffee के साथ बिस्किट, सॉरी बिस्कुट जिसे कुकीज बोलते हैं, वो फोकट में दिया जाएगा आपको, ताकि आप एक बार टेस्ट करें, अगली बार बेवकूफ बने। समझ में आया? बट अगर आपने मील में कॉफी ऐड की है बच्चों, तो आपको कुकी फ्री नहीं मिलेगी। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो कुकी चाहिए मतलब बिस्किट चाहिए, तो आपको अलग से वन थर्टी नाइन की कॉफी लेनी पड़ेगी। तो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स जब आपके BUSINESS में हो जाएंगे, you need to have a very excellent degree of coordination. समझ में आ गया? नहीं तो सब अपने हिसाब से काम कर रहे हैं। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने लेबर हायर कर लिए, मशीन है इनके पास, बट रॉ मटेरियल अभी आया ही नहीं। रॉ मटेरियल के लिए ऑर्डर तो दे दिया, फाइनेंस डिपार्टमेंट जब तक पैसा नहीं भेजेगा तब तक सप्लायर रॉ मटेरियल डिस्पैच करेगा ही नहीं। दनादन एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, पता लगा एडवर्टाइजमेंट करने के तीन महीने बाद भी मार्केट में प्रोडक्ट है ही नहीं। तो ये अल्टीमेटली नेगेटिव पब्लिसिटी कैरी करता है। समझे इस बात को? जितना ज्यादा आप स्पेशलाइज्ड हैं, मतलब सर हम सिर्फ सो कॉल्ड एक तरह की कोल्ड ड्रिंक बेचते हैं, कोक फ्लेवर, हमें कम COORDINATION की जरूरत है। कोक भी है, फैंटा भी है, स्प्राइट भी है, मतलब अलग-अलग टेस्ट है, तो COORDINATION ज्यादा चाहिए क्योंकि स्पेशलाइजेशन बढ़ गया। हम शर्ट भी बेचते हैं, हम ट्राउजर भी बेचते हैं, हम घी तेल भी बेचते हैं, हम ट्यूबलाइट भी बेचते हैं, हम टीवी भी बेचते हैं। We need ना ना स्पेशलाइजेशन तो हो ही गया ना। We need more coordination आपने कभी अमेज़न पे अगर ऑर्डर प्लेस किया हो, आप लिखते हैं सैमसंग 90 परसेंट वो समझ जाता आपको क्या चाहिए। अगर आपने हाल ही में नया मोबाइल फ़ोन खरीदा है सैमसंग से ही खरीदा है तो समझ जाएगा आप मोबाइल फ़ोन तो लेंगे नहीं, आप उसकी कोई एक्सेसरी खरीद रहे हैं। Is that understood अभी अमेज़न में एक सेल चालू हो गई है हीट वेव सेल गर्मी की सेल तो एक हज़ार रुपए का एम फिफ्टीन फाइव जी पे कूपन था। तो मैंने सोचा देखूँ अपना ये पुराना मोबाइल कितने में जा रहा है। अभी परसों तक ये मोबाइल जा रहा था पाँच हज़ार रुपए में, आज छत्तीस सौ में जा रहा है। क्यों? एक हज़ार का coupon benefit thirty six hundred का mobile exchange forty six hundred तो आ गया। कल तक they were giving me five thousand तो स्पेशलाइजेशन हो गया उनकी सेल में। तो उन्होंने कोऑर्डिनेट किया, कूपन दे दो सबको। जो नए बायर्स हैं वो भी और जो पुराने हैं वो भी। और जो पुराने अपना मोबाइल एक्सचेंज करना चाहते हैं, उनका उतना ही प्राइस कम कर दो जितना कूपन में है। Is that understood well और not children तो जितना स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट आप बेचेंगे CORDINATION उतना ज़्यादा होगा। तो आप अगर जनरल प्रोडक्ट बेच रहे हैं, बाकी लोग भी उसको बेचते हैं CORDINATION की ज़रूरत नहीं है। आपका प्रोडक्ट एक्सक्लूसिव है वाइड रेंज ऑफ़ प्रोडक्ट है you need good degree of coordination समझ गए इस बात को भाई? पक्का? चलिए। सो, जैसे जैसे ऑर्गेनाइजेशन बढ़ेगा वैसे वैसे CORDINATION ज़्यादा चाहिए। सिंगल ब्रांच ऑपरेट कर रहे हैं नो प्रॉब्लम 500 ब्रांचेस हैं डेली सारे हेड्स के साथ मीटिंग करना उनकी सेल्स के प्लान्स जानना कल जो प्लान बनाया था कितना अचीव हुआ वो जानना तो CORDINATION चाहिए। तो मुन्ना हलवाई को CORDINATION नहीं चाहिए बट हल्दीराम और बीकानेर को चाहिए। ओके सो, ये मैंने आपको बता ही दिया जितने ज़्यादा डिपार्टमेंट्स उतनी ज़्यादा हरकतें उतना ज़्यादा उनको आपको देखना समझना पड़ेगा। एक बच्चा है पेरेंट्स का लेस CORDINATION दो चार बच्चे हैं तो मोर सब सामने रहे पता लगा तीन दिन बाद याद आया अरे वो वाला कहाँ गया? पंद्रहवें नंबर वाला लगता है किडनैप हो गया है। समझ में आया कि नहीं? चलिए आप अगर सिर्फ़ पर्टिकुलरली एक स्कूल में पढ़ते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं स्कूल भी है बास्केटबॉल क्लास है स्विमिंग भी है डांस क्लास भी है नॉर्मल ट्यूशन क्लास भी है फिर डिबेटिंग के लिए भी जाते हैं पड़ोसियों से लड़ाई भी करनी है ढेर सारे काम है आपके पास। तो पापा मम्मी को आपके रिस्ट पे ट्रैकर फिट करना पड़ेगा। नालायक है का पता तो लग जाए। Is that clear specialisation समझ गए बच्चों? जितना ज़्यादा स्पेशलाइजेशन उतना ज़्यादा CORDINATION तो आपने अगर नाम सुना हो गूगल का, गूगल कितने प्रोडक्ट्स बेचता है सर? मैं आपको बता देता हूँ कितने प्रोडक्ट्स बेचता है। खुल जा सिम सिम, आ गया गूगल बच्चों। स्क्रीन पे गूगल नज़र आ रहा है बच्चों? चलिए ये साइड में देखिए, साइड में नज़र आ रहा है भाई।
Yes.
Google search play YouTube maps news Gmail मीत नहीं है मीट है। Then chat contact Google Drive calendar translate photos shopping अब इसके नीचे finance document Google sheet slides Blogger classroom Jamboard Jamboard क्या होता है सर? ये पढ़ाने का काम आता है बेसिकली उसके बाद Google ads Google One Google travel Google forms Google क्या स्टूडेंट है क्या? स्टोर क्रोम की Chrome Chrome your password manager इतना वाइड प्रोडक्ट है इनके पास बच्चों तो इनको इसको मैनेज करने के लिए भी लोग भी ढेर सारे रखने पड़ेंगे। समझ में आ गया? अब यही आप ले लीजिए सो कॉल्ड मेरे को, मेरा काम सिर्फ़ पढ़ाना है। तो क्या मेरे को ज़्यादा CORDINATION की ज़रूरत है? बस दो उंगली पे पूरा CORDINATION है। एक में मीटिंग स्टार्ट करनी है और एक में मीटिंग एंड करनी है। Is that clear चलिए, कोई क्वेरी किसी की चलन?
No, sir.
तो इसी के साथ चैप्टर होता है समाप्त। बहुत जल्दी आपको इसके एमसीक्यूज मिल जाएँगे। या तो एक बड़ा पेपर होगा तो ढाई सौ क्वेश्चन का बट थोड़ा सा बोरिंग लगता है तो तीस, चालीस, पचास के छोटे छोटे चार पाँच बना दूँगा। ओके चलिए that's all for today children.